Hello scholars, welcome back you all on my YouTube channel. This is Mr. CL GAUTAM. Today I am going to discuss causative sentences, causative verbs. So without getting delay, let's start. So बिना देर किए हम अपने वीडियो की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम आपको Causative verbs के बारे में बता देते हैं। इसमें स्कॉलर्स जो Causative verbs होता है, Causative verbs में हम किसी भी कार्य को खुद न करके किसी के द्वारा करवाते हैं। इसमें सब्जेक्ट कार्य खुद न करके किसी और से कार्य करवाता है। जैसा कि नीचे हमने इसको बताया हुआ है कि Causative verb का प्रयोग हम ऐसी जगह करते हैं जहां हम क्रिया को स्वयं नहीं करते बल्कि किसी अन्य व्यक्ति से करवाते हैं। यहाँ हम क्रिया के कर्ता न बन करके कारण बनते हैं, अतः इन प्रयोगों को Causative verbs कहते हैं। इसको इंग्लिश में आप जैसे बताया गया है, it causes someone to do something. Causative verb shows that somebody something is indirectly responsible for an action. The subject does not perform the action itself but causes someone something else to do it instead. For examples, यहाँ एग्जाम्पल दिया गया है, Yesterday I had my hair cut. कल हमने अपने बाल कटवाए। देखिए, I did not cut my hair own, मैंने अपने बाल खुद नहीं काटे, but I made someone else to do it, हमने किसी और से बाल कटवाए। तो यही काज, इसी तरह के सेंटेंस Causative sentence कहलाते हैं। जैसे इसमें Causative verbs में मेक है, मेड है, गेट है, गॉट है, लेट है, इन सब का प्रयोग होता है। चलिए सबसे पहले हम यूज ऑफ लेट का बताते हैं। लेट का प्रयोग किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति को अलाउ करने के लिए होता है, to allow someone to do something. Examples दिए हैं, इसका स्ट्रक्चर आपको बता देते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट, लेट, वर्ब, ऑब्जेक्ट, फिर वर्ब, बेस फॉर्म्स। इसमें एग्जाम्पल्स, मैंने उसे खेल के मैदान में खेलने, सॉरी, मैं उन्हें खेल के मैदान में खेलने दूंगा। I will let them play in the playground. दूसरा एग्जाम्पल, उन्हें केक खाने दो, let them eat cake. Third example, क्या आप मुझे पार्टी में शामिल होने देंगे? Would you let me join the party. Fourth example, क्या आप मुझे बोलने देंगे? Will you let me speak. ये लेट के चार प्रयोग हैं scholars. After that use of make, made. Make और मेड का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? तो to force someone to do something, किसी व्यक्ति को कोई चीज़ करने के लिए फोर्स करना। इसका स्ट्रक्चर होगा subject, make, made plus noun plus base form of the verb. Verb का बेस फॉर्म मतलब फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे।
फर्स्ट एग्जाम्पल, उसने अपने पति से रात्रि का खाना बनवाया। She makes her husband cook dinner. Second example, मैंने उसे उससे पत्र लिखवाया। I made him write a letter. Third example, उसने मुझसे जूता पॉलिश करवाया। He made me polish his shoes. Fourth example, मैंने उसे गाना गवाया। I made her sing a song. Fifth fifth example, आपने मुझे हंसाया। You made me laugh. आगे देखिए गेट और गॉट का प्रयोग कहाँ कैसे किया जाता है। इसमें स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट, गेट या गॉट, इसमें हैड भी आता है, प्लस थर्ड फॉर्म। इसका प्रयोग जैसे to convince someone to do something, किसी व्यक्ति को कोई कार्य करने के लिए कन्विंस करना, मनाना। जैसे पहला एग्जाम्पल है, मैंने अपना जूता पॉलिश करवाया। I got my shoes polished by him. Second example, मैंने अपना कपड़ा धुलवाया। I got my cloth washed. मैंने थेसिस लिखवाया। I had the thesis written. Fourth example, उसने अपने नाखून का नख प्रसाधन करवाए। She had her nails manicured by manicurist. Next example, मैंने मैकेनिक से अपनी कार पेंट करवाई। I have my car painted by a mechanic. अब इसके बाद गाइज हैव का प्रयोग कैसे होता है। Subject, have, noun, verb, base form. इसका होता है to authorise someone to do something या फिर give someone a responsibility to do. इसका एग्जाम्पल है, मैंने उससे अपनी टीवी ठीक करवाया। I have him repair my TV. मैंने जॉन से कार फिक्स करवाया। I had John fix the car. So scholars, इसमें एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। आई मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। So thank you very much.